Hello and welcome to my YouTube channel. आज की इस वीडियो टुटोरियल में मैं आपको सिखा हूँगा कि आप कैसे easily index citation और references एड कर सकते हैं अगर आपको ये article, research article या thesis के chapters लिख रहे हैं. इवन इफ अगर आप फैमिलियर नहीं है with softwares like Mandalay, Zotero, EndNote and other reference management softwares आपने क्या करना है कि आपने एक add-on add करना होगा Microsoft Word में जिसका नाम है bib citation इसके लिए मैंने एक sample text रखा हुआ है इससे पहले कि हम index citations और references इसमें add करें आपने पहले add-on add करना होगा उसके लिए आप पहले insert में जाएंगे insert tab में insert tab में फिर get add in इस पे क्लिक करके आप सर्च करेंगे bib citation इसको सर्च करने के बाद आप bib citation पे क्लिक करके add-on button और फिर subsequently continue पे क्लिक करके ये add-on button आपके Microsoft Word में add हो जाएगा और ये आप को मिलेगा home button के right side corner में इस add-on की खुबी ये है कि इसमें आप multiple document types सर्च करके उनको site और उनकी references एड़ कर सकते हैं अपने document में मान लीजे आप ते journal article को add करना होगा इसके लिए मैंने अपना google scholar account जो है वो खोल के रखा है यहां से हम detecting seminal research paper ये title copy करके journal articles पर click करके इसको आप तीन तरीके से research articles को search कर सकते हैं title by author names और DOI अगर आपको search करने के बाद ये नहीं मिला तो आप इसको fill manually भी कर सकते हैं अगर आपके पास bibliographic information available है तो यहां search करने के बाद ये मुझे मिला इस पर click करने के बाद ये पूरी detail हमें दिखाएगा यहां से हम reference style चूज कर सकते हैं चाहें आप MLA या Chicago या other reference styles है अपने जर्नलिस के अपने styles भी होते हैं तो यहां मैंने APA American Psychological Association 7th edition को select किया हुआ है जब हम इस पे hover करते हैं तो ये तीन options डिस्पले करता है copy copy means कि आप पूरी reference को copy करके paste कर सकते हैं edit मान लिए आपको लग रहा है कि इसमें कोई editing की ज़रत है name या other thing तो इसको आप select कर सकते हैं फिर third option है index इस पे click करने के बाद ये आपको create index citation पर ले जाएगा यहां आप page number भी दे सकते हैं अगर आप जाहेंगे तो इस पे copy option पर click करने के बाद यहां आप इसको paste कर सकते हैं तो इस तरीके से आपने पहले index citation की मान लिए आपने दूसरा article इसमें cite करना होगा तो इसके लिए मैं इस वाले paper को किमकि इसी की details मैंने वहां लिखी हुई है इसको search करेंगे search करने के बाद इस पर जब हम hover करेंगे या sorry click करेंगे उसके बाद यह हमें दिखाएगा hover करने के बाद index index पर click करने के बाद copy करेंगे फिर यहां जाके जहां आप इसको cite करना चाहते हैं वहां paste करेंगे मालीजे आपने अब कोई वीडियो इस में cite करना होगा for example तो वीडियो पर click करने के बाद आप वीडियो का URL copy कर सकते हैं यहां मैंने अपने YouTube channel का एक वीडियो उसकी link लूँगा इस पर इसको paste करेंगे तो यह search करने के बाद आप continue करेंगे यहां यह D दिखा रहा है क्योंकि चैनल का नाम है डाक्टर बशाता मनमलिक इस लिए इस D को हम remove कर सकते हैं edit option में जाके यहां in text पर click करने के बाद copy करेंगे माल लीजे यह भी हमें cite करना होगा तो इस तरीकी से इस video को भी cite कर सकते हैं अब हमें references add करनी है अब इतनी references हमने इसमें in text में दी है अब हमें नीचे references अभी add करनी होगी तो आप इस वाले option पर जाएंगे कि कौन सा list है किस list में है आप यहां अपना list भी create कर सकते हैं जिस तरीके से मैंने यहां test एक list create किया हुआ है new list भी आप create कर सकते हैं click करने के बाद अगर आप चाहेंगे इस तरीके से इसको आप rename कर सकते हैं इस वाले in three dots में जाके आप इसको rename कर सकते हैं तो इस तरीके से आप इसको save भी रख सकते हैं मान लिज़ आपनी chapter 1, chapter 2, chapter 3 लिखा हुआ है तो इस तरीके से आप इसको save भी कर सकते हैं space की भी problem नहीं है इस तरीके से अगर आप family year नहीं है with softwares like mandalys, otiro, endnote and other reference management softwares तो आप इस वाले add-on को यूज़ कर सकते हैं जो कि फ्रीली available है और आपका काम ये easy कर सकता है research का काम